राजधानी दहरादून इस्तित कनाट प्लेस जो अपने आप में एक सदी का इतियास लिये हुए है बहुत जल्द मिट्टी में मिल जाएगा 14 सितंबर को इसे खाली कराने का काम सुरू होगा और बहुत जल्द इसे जमी दोज कर दिया जाएगा दिल्ली में इस्तित कनाट प्लेस की तरज पर 40 के दशक में हुई इस इमारत के निर्मार के बाद यहां 150 से अधिक परिवार और 70 के करीब दुकाने हैं सन 1930 से 40 के दशक में दहरादून की पहली इमारत थी जो तीन मंजिला बनी थी इस वक्त दहरादून के धनी सेट और बैंकर्स रहे मंसा राम ने दिल्ली के कनाट प्लेस की तरज पर इसे बनवाया था मंसा राम ने बोंबेक से आर्किटेक्ट बुलाकर इस बिल्डिंग का निर्मान कराया था इसके निर्मान के लिए सेट मंसाराम ने भारत इंसुरेंस से एक लाक पच्चिस हजार रुपे लोन लिया था इसे मुख्य रूप से विभाजन के समय यहां आने वाले लोगों के लिए तैयार किया गया था जिससे लोग यहां अपना व्यवसाई कर सके लेकिन अब इससे खाली कराने और उसके बाद जमी दोज कराने की कवायत तेज हो गई है इस गिरासों भावनों के दूस्ती करण के समय यहां काभिज लोगों द्वारा किसी तरह की कोई लौ एंड आर्डर के स्तती ना बिगड़े इसको देखते वे देरादोन पुलिस प्रशाशन ने भी पचास से अधिकों पुलिस कर्मियों की टीम को तैयार कर लिया है स्सपी दलिप सिंह कोवर ने कहा है कि कारवाई का विरूत करने और अच्छन डालने वाले लोगों के खिलाब कोट के आदेश की अवहिलना के तहत कारवाई होगी झालने वाले लोगों के तहत कारवाई होगी